Hello friend, welcome to my channel Vidya car Guru. दोस्तों, आज हम बात करने चल रहे हैं मारुति अल्टो के टॉप मॉडल के इंटीरियर के बारे में और ब्रीफ में जानेंगे इसका जो स्पेसिफिकेशन है उसका एक बार हम लोग फिर से रिफ्रेशमेंट करेंगे। हमने अपनी पुरानी वीडियो में अल्टो की कई सारी वीडियो बनाई हैं, जिसमें इसका सारा स्पेसिफिकेशन, इंटीरियर, एक्सटीरियर सारा वीडियो बना रखा है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ताकि हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो आप तक आसानी से पहुंचती रहें। नोटिफिकेशन पे आल का बटन दबाइए। तो दोस्तों, हम लोग बात करेंगे इसके की से स्टार्ट करेंगे। इसमें जो की आती है ये आपका बी एक्स आई प्लस वेरिएंट है और बी एक्स आई से ही ये आपको मिलेगा। इसमें जो की आती है, एक की में आपको मिलेगा सेंट्रल लॉकिंग, यहीं से आप ऑन ऑफ कर सकते हैं, और दूसरी जो की होती है इसकी वो मैनुअल होती है इस तरीके से। तो आपको अल्टो में जो टॉप मॉडल है, टॉप मॉडल तक सिर्फ एक की में रिमोट सेंट्रल लॉकिंग मिलेगी, दूसरी की मैनुअल रहेगी। और अगर आज हम इसके थोड़ा सा ब्रीफ में जाएं एक में स्पेसिफिकेशन पे, तो आपको हम बताएं कि इसमें जो इंजन आता है उसकी जो कैपेसिटी है वो सात सौ छियानवे सीसी है और इसको अप्रॉक्स 800 सीसी होने की वजह से इसको मारुति alto800 भी लोग कहते हैं। और अभी तो फ़िलहाल ये अल्टो नाम से ही आ रही है, लेकिन लोग alto800 भी इसको बोलते हैं। और अगर इसके हम लोग पावर की बात करें तो इसमें आपको अट्ठा अड़तालीस P S at the rate छः हज़ार आर पी एम ये पावर जनरेट करता है इंजन। और अगर टार्क की बात करें तो इसमें आपको टार्क मिलेगा sixty nine N M at the rate thirty five thousand, thirty five hundred. और अगर इसके ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें, ग्राउंड क्लियरेंस में जो इसके ज़मीन की निचली सतह से जो ऊंचाई होती है कार की, तो वो आपको 160 एम एम का इसमें अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा, जिससे कि कार आपके अंडर डैमेज नहीं होगी। और अगर उसके बाद हम लोग इसमें बात करते हैं इसके टर्निंग रेडियस की, तो इसमें 4.6 मीटर का लोवेस्ट टर्निंग रेडियस मिलेगा, जिससे कि इजी टू स्टीयर कार करने में आसानी रहती है। और आपके 4.6 मीटर में गाड़ी पूरी टर्न कर जाती है, अगर आप घुमाएंगे तो उसी पॉइंट पे फिर से आ जाती है। और अगर इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें हम लोग, तो दोस्तों इसमें जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको मिलेगी वो मिलेगी 35 लीटर की। और उसको ओपन करने का यहीं से पॉइंट दे रखा है, देखिए ड्राइवर साइड में ही ये पॉइंट एक दे रखा है फ्यूल टैंक ओपनिंग का और एक दे रखा है आपका डिग्गी ओपनिंग का बूट स्पेस के लिए।
तो दोस्तों, अगर हम इसमें इसके बूट स्पेस की बात करें, जो कि डिग्गी का स्पेस बोलते हैं लोग, कुछ लोगों को हो सकता है बूट स्पेस के बारे में नहीं पता हो, तो बूट स्पेस जो बोलते हैं वो इसका जो डिग्गी में स्पेस होता है लगेज के लिए, उसको बोलते हैं। तो 177 लीटर का आपको इसमें बूट स्पेस मिलेगा, और जो कि काफ़ी रहता है अगर आप कहीं ट्रेवल कर रहे हैं तो आपके लिए उसको। तो दोस्तों, अगर इसके हम लोग टायर साइज़ के बारे में बात करें तो 145 आब्लिक अस्सी आठ बारह बारह इंच के आपको इसमें व्हील्स मिलेंगे, स्टील व्हील। एलाई व्हील आप फिटमेंट करा सकते हैं, अभी तक नहीं आता था लेकिन अब मारुति में भी उपलब्ध है और मार्केट में भी उपलब्ध है। एलाई व्हील आप लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। और अगर इसके व्हील बेस की बात करें, जो आपके फ्रंट और रियर जो व्हील्स हैं उसके बीच की दूरी के बारे में, तो ये तेईस तेईस सौ साठ एम एम की आपको व्हील बेस मिलेगा, जिससे कि आपका ये देख सकते हैं लेग रूम और इधर पैसेंजर साइड में लेग रूम, नी रूम सब बेटर मिलता है। लेग रूम मतलब आपका ये व्हील बेस बड़ा होने से। और अगर लेंथ की बात करें कार की, तो इसकी जो लेंथ है वो चौंतीस सौ पैंतालीस एम एम की है। और अगर विड्थ की बात करें कार की चौड़ाई की, तो ये आपकी चौदह सौ नब्बे एम एम मिलेगी। और हाइट की बात करें तो चौदह सौ पचहत्तर एम एम इसकी हाइट है कार की। हालांकि इस गाड़ी के स्पेसिफिकेशन के बारे में हमने एक्सटीरियर में भी आपको बता रखा है पिछली वीडियो में, तो आप चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए ताकि आप तक वीडियो आसानी से पहुंचे। और तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे इस गाड़ी के इंटीरियर में क्या-क्या चीज़ें आपको मिलती हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much.